चाल। आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ इस तरीके का left right moving holi status editing सिखाने वाला हूं, वो भी vn एप्लीकेशन से बहुत ही आसान तरीके से सिखाऊंगा, जैसे कि आप इस तरह का एडिटिंग आसानी से कर सकें एंड करने के बाद आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इसे पोस्ट करें। एंड उसी के साथ इसमें जितने मटेरियल मैं यूज करूंगा उन सभी का डाउनलोड फाइल आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का यूजर नेम यहाँ पर आपको शो हो रहा है एंड इसका लिंक मैं कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया हूँ, वहाँ से क्लिक करके आप सारे फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। तो बने रहना वीडियो में एंड तक। बट आगे बढ़ने से पहले अपने भैया का भी नाम जान लीजिए। मेरा नाम है विकास एंड आप देख रहे हो यूट्यूब चैनल Vicky की Technic। चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पर आपको 100% वारंटी के साथ वीडियो में भी गारंटी देता हूँ। तो अब मैं आपको ले चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर और बताता हूँ कि इस तरह का वीडियो कैसे एडिट करना है।
सो मोबाइल स्क्रीन ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। आपको अपना vn एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको प्लस के आइकन पर टैप करना है एंड यहाँ से आपको न्यू प्रोजेक्ट पर टैप कर देना है। यहाँ से आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। आपको एक ऑप्शन वीडियो का दिया जाता है, एक फोटो का दिया जाता है। तो फोटो वाले सिंबल पर आपको टैप कर देना है। देन करने के बाद यहाँ से आपको अपना फोटो सेलेक्ट कर लेना है, जितने फोटो पर आपको होली स्टेटस वीडियो बनाना है। तो यहाँ पर मैं तीन चार फोटो ऐड कर दे रहा हूँ, आप लोग अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा जितने फोटो पर आपको होली स्टेटस वीडियो बनाना है। एंड करने के बाद आपको एक बार तीर के निशान पर टैप करना है एंड ये आपका vn एप्लीकेशन में आ जाएगा। अब आपको लास्ट में आना है एंड इस वाटर मार्क पर टैप करना है एंड यहाँ से आपको डिलीट कर लेना है। करने के बाद आपको फर्स्ट में आ जाना है, ओरिजिनल के ऑप्शन पर ऊपर साइड में टैप करना है एंड थोड़ा सा स्क्रॉल करके नाइन इंटू सिक्सटीन का रेशियो सेलेक्ट कर लेना है और आपको एक बार स्क्रीन पर टैप कर देना है। अब आपको क्या करना है, अपनी फर्स्ट फोटो पर टैप करना है। देन टैप करने के बाद थोड़ा सा नीचे साइड में स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जूम का, इस पर आपको टैप करना है। देन टैप करने के बाद यहाँ पर आपको मूव राइट कर देना है एंड करने के बाद आपको राइट के निशान पर टैप कर देना है एंड यहाँ पर आपको सेकंड फोटो पर भी टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर जूम वाले पर टैप करना है एंड यहाँ पर आपको मूव लेफ्ट कर देना है, इस पर टैप करना है एंड यहाँ से राइट के निशान पर टैप कर देना है। एंड अब आपको अपनी थर्ड फोटो पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको जूम वाले पर टैप करना है एंड यहाँ पर आपको मूव राइट करना है एंड यहाँ से आपको राइट निशान पर टैप कर देना है। अब आपको अपनी लास्ट फोटो पर टैप करना है एंड यहाँ पर आपको जूम वाले पर टैप करना है, यहाँ पर आपको मूव लेफ्ट कर लेना है एंड करने के बाद आपको राइट निशान पर टैप कर देना है। यहाँ से आपका Left Right हो गया है। अब आपको फर्स्ट में आ जाना है एंड यहाँ पर आने के बाद आपको इस प्लस वाले आइकन पर आपको टैप करना है। देन टैप करने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको जूम टू वाले को सिलेक्ट करना है एंड यहाँ पर आपको अप्लाई टू ऑल कर देना है। ये जूम इफेक्ट आपका पूरे वीडियो में लग जाएगा। अब आपको फर्स्ट में आ जाना है एंड यहाँ पर आपको प्लस के आइकन पर टैप करना है, वीडियो फोटोज पर आपको टैप करना है। अब यहाँ पर आपको एक व्हाइट शेडो को ऐड करना है, इसका लिंक मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, वहां पर आपको क्लिक करके सारे मटेरियल डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पर व्हाइट शेडो को ऐड करने के लिए आपकी गैलरी में होगा, वहां से आपको टैप करना है एंड यहाँ पर रखा हुआ है, इस पर आपको टैप करना है, ये आपका vn एप्लीकेशन में आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर नीचे साइड में थोड़ा सा स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा फिट का, इस पर आपको टैप कर देना है, ये आपका फुल स्क्रीन में हो जाएगा। अब नीचे साइड में थोड़ा सा और स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ब्लेंडिंग का, इस पर आपको टैप करना है। देन टैप करने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पर आपको स्क्रीन को सेट करना है। सेट करने के बाद आपको राइट निशान पर टैप कर देना है।
अब आपको एक बार स्क्रीन पर टैप करना है एंड यहाँ पर दोबारा से प्लस के आइकन पर टैप करना है और वीडियो फोटोज़ पर आपको टैप करना है एंड यहाँ से आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। अब आपको एक लिरिक्स वीडियो को ऐड करना है, इसका भी लिंक आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, वहाँ से आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो लिरिक्स वीडियो को ऐड करने के लिए आपको यहाँ पर टैप करना है एंड ये लिरिक्स वीडियो आपका आ जाएगा। अब आपको इसको अपने फिंगर से पकड़ के कुछ इस तरीके से इसको बड़ा कर लेंगे एंड बड़ा करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पर लेके आना है एंड यहाँ पर आपको रख देना है। रखने के बाद आपको नीचे साइड में थोड़ा सा स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पर आपको ब्लेंडिंग वाले पर टैप कर देना है। Then tap करने के बाद एंड यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है एंड मल्टीप्लाई पर आपको टैप करना है एंड यहाँ से आपको राइट निशान पर टैप कर देना है। ये लिरिक्स वीडियो आपका लग जाएगा। अब आपको एक बार स्क्रीन पर टैप करना है एंड दोबारा से प्लस के आइकन पर टैप करना है एंड यहाँ पर आपको वीडियो फोटोज पर टैप करना है और फोटो वाले सिंबल पर आपको टैप करके होली का PNG ऐड कर लेना है। इसका लिंक आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, वहाँ से क्लिक करके आप सारे मटेरियल डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस पर टैप करना है एंड ये आपका vn application में आ जाएगा। अब आपको अपने फिंगर से पकड़ कुछ इस तरीके से इसको छोटा कर लेंगे एंड यहाँ पर कुछ इस तरीके से इसको रख देना है एंड नीचे साइड में थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन है ब्लेंडिंग का, इस पर आपको टैप करना है। Then tap करने के बाद आपको यहाँ पर कलर बर्न वाले पर टैप कर देना है एंड टैप करने के बाद आपको राइट के निशान पर टैप कर देना है। ये आपका होली वाला PNG लग गया है। अब आपको इस होली वाली PNG को पकड़ के अपने पूरे फुल वीडियो को बराबर कर देना है एंड अब आपको फर्स्ट में आ जाना है और अपनी लिरिक्स वीडियो पर एक बार टैप करना है। Then tap करने के बाद आपको नीचे साइड में थोड़ा सा स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पर आपको वॉल्यूम वाले पर टैप करके इसका वॉल्यूम आपको फुल कर लेना है, वरना वॉल्यूम आपका यहाँ से चलेगा नहीं। तो वॉल्यूम को फुल करने के लिए आपको यहाँ पर टैप कर देना एंड आपका वॉल्यूम हंड्रेड हो जाएगा। इतना करने के बाद आपको एक बार स्क्रीन पर टैप कर देना है। करने के बाद यहाँ पर आपको फर्स्ट में आना है और अपनी वीडियो को यहाँ से प्ले करना है। जिस तरह का वीडियो आपने प्रीव्यू में देखा था उसी तरह का वीडियो आपका बन के रेडी हो गया है। अब आप लोग भी इसी तरह का वीडियो बना के अपने किसी भी सोशल मीडिया ऐप पर पोस्ट कर सकते हो। बहुत ही अच्छा लग रहा है। एंड इस वीडियो को एक्सपोर्ट करने के लिए आपको यहाँ पर टैप करना है, एंड यहाँ से बिट रेट को हाई करना है एंड यहाँ पर आपको राइट के निशान पर टैप करके अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है। यहाँ से आपकी वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगी। I hope कि अब आप यहाँ से holi status editing करना आसानी से सीख गए हैं।
I hope कि अब आप यहाँ से इस तरह का holi status editing करना सीख गए हैं। अगर ये वीडियो आपको जरा सा भी पसंद आई है तो अपने भाई के लिए एक लाइक किए बगैर मत जाना। एंड मैं आपसे मिलता हूँ किसी और एक नई वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। Take care and bye.